Hello students, this is Vinay और आप देख रहे हैं PiFi Learning. लास्ट लेक्चर में हमने रेजोनेंस के बारे में पढ़ा, ठीक है। अब हम इसके अंदर आपका पढ़ने वाले हैं analysis of magnetically coupled circuits के बारे में। इसका मतलब आपका क्या हुआ कि एक ही कोर पे अगर आपकी दो तीन अलग-अलग कोयल्स आपकी कनेक्ट हैं तो और, और, और एक के अंदर आपका करंट फ्लो कर रहा है, वो जो आपका फ्लक्स बना रहा है वो फ्लक्स बाकी कोयल्स के साथ में कैसा बिहेव करती है, कैसा उसका नेचर होता है, तो ये चीज हम पढ़ने वाले हैं। तो इलेक्ट्रिकल पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है और यहीं से आपके मशीन्स के अंदर जो ट्रांसफार्मर पढ़ते हैं वो भी आपका, आ, वहाँ पे भी ये जो आ, हम पढ़ेंगे वो बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। तो यहाँ पे सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे आपका किससे, आ, आपके दो लॉज से, एक फैराडेज लॉ और दूसरा Lenz's law. इन दोनों लॉज को हम अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं कि इन दोनों लॉज के अंदर आपका क्या रहता है। तो देखो, सबसे पहले हम लेंगे आपका एक core, ferromagnetic core. Ferromagnetic material के बारे में हम, अ, नेक्स्ट जो आपके यूनिट है उसके अंदर आपका डिस्कस करेंगे मैग्नेटिक सर्किट्स के अंदर। तो सबसे पहले आपने मान लीजिए कोर लिया है, ठीक है, ये आपने कोर ली, so this is any core, ठीक है। तो ये मान लीजिए आपने कोर ले लिया है आपका, और यहां से इस टाइप से आपने कोर ली है भाई, और इस कोर के ऊपर आपने लगाई है एक कॉइल, ठीक है। इस कोर के ऊपर आपने एक वाउंड किया हुआ है एक कॉइल को, ठीक है। कॉइल को आपने मान लीजिए इस तरीके से वाउंड किया है, so this is your coil, ये आपकी कॉइल हो गई, ठीक है। ये आपने कॉइल को इसके ऊपर वाउंड किया। अब देखो यहां पे अभी आपका क्या है, ये स्टेशनरी है, इस कॉइल के अंदर कुछ नहीं है, ना तो करंट है आपका, ना ही कोई फ्लक्स है आपकी। तो जैसे ही हम यहाँ पे आपका साइनोसॉइड अल्टरनेटिंग आपका क्या देंगे, सप्लाई देंगे। ये आपने अल्टरनेटिंग क्या दे दी है, यहाँ से सप्लाई दे दी है। तो यहाँ पे आपका क्या फ्लो करना शुरू करेगा, करंट फ्लो होना शुरू हो जाएगा। अब करंट आपका जो फ्लो करेगा, मान लीजिए आपका करंट फ्लो किया I with respect to time T, ठीक है। तो ये आपका करंट जैसे ही आपका फ्लो करेगा तो यहां से आपका इस, इस तरीके से करंट आएगा, फिर नीचे से आपका ऐसे, और यहां से आपका इस तरीके से क्या फ्लो करेगा आपका करंट, और लास्ट में आपका करंट क्या कर जाएगा, यहां से एग्जिट कर जाएगा, ठीक है। ये पॉजिटिव हाफ में होगा, नेगेटिव हाफ के अंदर आपका रिवर्स हो जाएगा। तो पहले हम सिर्फ पॉजिटिव हाफ के अंदर आपका देख लेते हैं कि किस तरीके का आपका बिहेवियर होगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपका फैराडेज लॉ क्या कहता है, जब भी आपका करंट चेंज होगा विद रिस्पेक्ट टू टाइम, यानी कि करंट के अंदर जब भी चेंज आएगा तो कॉइल के अक्रॉस कुछ ना कुछ इंड्यूस्ड वोल्टेज आएगी। तो यहां पे आपकी क्या आ जाएगी, इसके अक्रॉस। देखो ये तो आपने सप्लाई दी, अब इसके अक्रॉस ये आपका किसकी तरह काम कर रही है, एक कॉइल की तरह काम कर रही है। कॉइल के बारे में मैंने आपको रेजोनेंस में बताया कि वहां पे आपका कुछ रेजिस्टेंस होता है और साथ में ही आपका क्या होता है, कुछ इंडक्टेंस भी होता है। तो यहाँ पे हम सिर्फ इंडक्टेंस पार्ट को ही डिस्कस कर रहे हैं, रेजिस्टेंस पार्ट को बाद में लेंगे जब आपकी फर्दर एनालिसिस करेंगे। तो अभी के लिए आप मान लीजिए एक कॉइल है और इसका क्या है, कुछ इंडक्टेंस है। So this inductance is L one, इसका इंडक्टेंस कितना है भाई, एल वन है, ठीक है। अब यहाँ से <coughs> यहाँ से आपका क्या होगा, जैसे आपका करंट फ्लो करेगा तो करंट फ्लो करते ही यहाँ पे ये आपका क्या करेगा, फ्लक्स सेटअप करेगा। क्या सेटअप करेगा, फ्लक्स। ये आपका कौन बताता है, फैराडेज लॉ बताता है, ठीक है। Whenever there is change in current, change in magnitude of current, ठीक है, with respect to time there is some induced EMF. यहाँ पे आपके क्या होती है, कुछ इंड्यूस्ड ईएमएफ होती है, या फिर हम बोले जब भी करंट की वजह से फ्लक्स आपकी जो बनेगी, करंट की वजह से क्या बनेगी, फ्लक्स जो आपकी बनेगी, उसकी वजह से भी आपकी क्या होती है, इंड्यूस्ड ईएमएफ होती है। इन दोनों को बाद में रिलेट करते हैं। अभी के लिए आप समझ लीजिए आपका क्या हो गया, इंड्यूस्ड ईएमएफ। कैसे बनेगी इंड्यूस्ड ईएमएफ, देखो जैसे हम, अ, यहाँ से आपका बताएँगे राइट हैंड थंब रूल से, ठीक है। तो यहाँ से आपका क्या हो जाएगा भाई, इस डायरेक्शन में आपकी फ्लक्स बननी शुरू हो जाएगी। इस डायरेक्शन में क्या बननी शुरू हो गई आपकी, कुछ फ्लक्स बननी स्टार्ट हो गई। ये आपकी हो गई कुछ फ्लक्स, यहाँ से फ्लक्स लाइंस, इनको बोलते हैं फ्लक्स लाइंस, ठीक है, या फील्ड लाइंस आपका बोल सकते हैं। यहाँ से इस तरीके से आपका क्या बनेगा, कुछ फील्ड आपकी बनेगी, ठीक है। तो ये आपकी फील्ड आपने बताई। <clears throat> अब देखो फील्ड की जो डायरेक्शन आपकी होगी वो आपकी क्या होती है, फील्ड की डायरेक्शन कुछ इस तरीके से आपकी होती है कि यहाँ पे आपका क्या होगा भाई, यहाँ से आपका जैसे हम इसको करेंगे तो इस डायरेक्शन में आपका फ्लक्स आपका सेटअप होगा। तो यहाँ से आपका इस तरीके से ये आपका क्या हो जाएगा भाई, फ्लक्स, ठीक है। यहाँ पे वापिस आएगी <coughs> क्योंकि जो फ्लक्स लाइंस आपकी होती हैं वो आपका क्या करती है, कंटिन्यूअस पाथ बनाती है, ठीक है, कंटिन्यूअस यानी कि आपका इस टाइप से आपका पाथ बनाएँगी। और जो आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस होती है वो आपका क्या होती है, वो ऐसे डाइवर्ज हो जाती है आपकी। जैसे अगर आपका चार्ज ले लिया आपने पॉजिटिव, तो इसके चारों तरफ आपकी फील्ड लाइंस ऐसे आपकी बढ़ती जाएँगी इस तरीके से। यहाँ पे हम किसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं, मैग्नेटिक फील्ड के बारे में। अब देखो यहाँ पे मैंने आपको बताया भाई आपका क्या सेटअप हो जाएगा, आपकी जो सेटअप होगा यहाँ पे फ्लक्स आपकी सेटअप हो जाएगी या फील्ड लाइंस बताएँ इसमें सेटअप हो जाएँगे, ठीक है। यहाँ पे आपका क्या सेटअप हो गया, फील्ड लाइंस आपकी इस तरीके से सेटअप हो गई। अब देखो पहले आपका क्या था, पहले मैंने आपको बताया कि जब आपकी कॉइल के अंदर हमने कोई सप्लाई नहीं दी थी, यानी कि कोई भी एनर्जी आपने नहीं दी, तब तक कोई फ्लक्स सेटअप नहीं हुई थी, ठीक है, तब तक कोई फ्लक्स सेटअप नहीं हुई थी, ठीक है। उसके बाद में जैसे आपने इसमें सप्लाई दी तो आपके यहाँ पे क्या होगी, फ्लक्स सेटअप हो गई। अब इसको आप ऐसे समझिए, जैसे मान लीजिए आप सो रहे हो, ठीक है, और एकदम से आके आपको कोई उठा दे कि भाई आप उठ जाओ, ठीक है, तो आपको क्या होगा, एकदम से आपको अच्छा नहीं लगेगा कि भाई आप एकदम से कैसे उसने मुझे उठा दिया आके, या फिर आप ये समझिए आपके पेरेंट्स आके आप अच्छे से नींद ले रहे हो, बढ़िया बढ़िया आपको सपने आ रहे हैं, आ, और आप आके आपके पेरेंट्स एकदम से आपको उठा दें, तो आपको क्या होता है, एकदम से गुस्सा फील होता है। तो सेम आपका यहाँ पे होगा, ये जो आपकी कोर है, ये कोर आपकी ठीक उसी तरह बिहेव करेगी आपकी तरह। जैसे ही आपने इसमें एनर्जी दी, एनर्जी देते ही ये फ्लक्स जो सेटअप होगी, अब ये जो फ्लक्स आपकी सेटअप हुई है, ठीक है, ये आपकी क्या करेगी, यहाँ पे देखो <clears throat> यहाँ से आपका करंट बढ़ना स्टार्ट हुआ है, ठीक है, तो ये क्या करेगी, एकदम से इसका अपोज करेगी, ठीक है, कि भाई मुझे मत उठाओ, जैसे आप लोग बोलोगे मुझे मत उठाओ, मुझे दोबारा फिर से सोने दो, सेम इसी तरीके से आपका क्या करेगी, ये फ्लक्स आपका करेगी कि यहाँ पे <clears throat> इसको बोलेगी भाई मुझे मत उठाओ, लेकिन यहाँ से ये तो मानने वाला है नहीं, क्योंकि यहाँ से तो आपकी कंटिन्यूअस सप्लाई आ रही है। तो क्या होगा, इसके अक्रॉस, ये अपने अक्रॉस एक वोल्टेज को सेटअप करेगा। किसको सेटअप करेगा, वोल्टेज को। देखो कैसे सेटअप होगा, आप उसको अच्छे से समझिए। यहां से मान लीजिए आपके पास में क्या है भाई, एक वोल्टेज है, एक वोल्टेज सोर्स है 10 वोल्ट का, ठीक है, यहां बीच में इसका कुछ रेजिस्टेंस है से 1 ओम, ठीक है, और यहां पे आपका क्या हुआ, यहाँ पे आपने एक और वोल्टेज सोर्स लिया, ठीक है, और इसकी वोल्टेज है 2 वोल्ट। तो आप मुझे बताइए इसके अंदर करंट आपका कितना फ्लो करेगा, ठीक है, करंट आपका, या फिर आप इसको बोलो यहाँ चलिए 2 वोल्ट ले लीजिए, तो करंट आपका क्या होगा, I it is equal to 10, यहां से इसको जब हम लूप लगाएंगे तो यहां से आपका आएगा I it is equal to 10 minus two divided by one, तो यहां से आपका करंट कितना आ जाएगा, 8 एम्पियर आपका करंट फ्लो करेगा, ठीक है। अब इसी सर्किट को हम दूसरी फॉर्म में देखते हैं, ये आपका एक फॉर्म हो गया, दूसरी फॉर्म आपकी इस तरीके से देखो, यहां पे आपने लिया से this is 10 volt, और यहां से, यहां से आपका ये 1 ओम का है, लेकिन इस बार जो ये वाला वोल्टेज सोर्स है इसकी आपने पोलैरिटी को चेंज कर दिया इस तरीके से, इस तरीके से आपने पोलैरिटी को क्या कर दिया है, चेंज कर दिया है। तो इस बार करंट आपका कितना हो जाएगा, देखो I it is equal to <coughs> यहां से आपका होगा भाई, इसके अंदर आपका जब लूप लगाएंगे तो यहां से आपका 10 और प्लस का 2 यानी कि 12 डिवाइडेड बाई, या फिर हम इसको लिख सकते हैं 10 प्लस 2, तो इसको 10 प्लस 2 कर लीजिए डिवाइडेड बाई 1, तो यहां से आपका करंट क्या आएगा, 12 एम्पियर। तो देखो दोनों केस से आपको क्या पता चला कि जब आपकी पोलैरिटी इस तरीके से है तो करंट आपका कितना फ्लो कर रहा है, 8 एम्पियर फ्लो कर रहा है, और जैसे इसकी पोलैरिटी रिवर्स हो जाती है तो ये आपका करंट क्या हो गया, 12 एम्पियर। तो इसका मतलब हम क्या कह सकते हैं कि जब भी आपका माइनस का साइन आ जाए बीच में तो इसका मतलब ये वाला जो वोल्टेज सोर्स है, 2 वोल्ट वाला जो वोल्टेज सोर्स है, ये आपका अपोज कर रहा है, किसको अपोज कर रहा है, करंट I को अपोज कर रहा है। और यहाँ पे जो प्लस वाला जो सोर्स है, इसका मतलब यहाँ पे जो पोलैरिटी है ये आपका क्या कर रहा है, ये 2 वोल्ट आपका सपोर्ट कर रहा है। सपोर्ट करने का मतलब करंट को बढ़ावा दे रहा है, ठीक है, लेकिन ये क्या कर रहा है, करंट को अपोज कर रहा है। तो सेम आपकी ऐसी ही कंडीशन इसके केस में भी आएगी, यानी कि यहां पे अगर फर्स्ट हाफ के अंदर यहां पॉजिटिव है और यहां पे नेगेटिव है, ठीक है, ये आपका एसी है, इस वजह से मैं बता रहा हूं फर्स्ट हाफ के अंदर पॉजिटिव और यहां पे आपका क्या है, नेगेटिव। पोलैरिटी आपकी फिक्स नहीं होती, आपकी चेंज होती रहती है। यहां पे प्लस और माइनस अगर आपका आएगा तो इसका मतलब आपका क्या हुआ कि जैसे आपका यहां पे फ्लक्स बढ़ना शुरू होगा तो ये क्या करेगा, इस करंट का अपोज करेगा कि भाई आप मेरे अंदर फ्लक्स मत बनाओ, ये फेरोमैग्नेटिक मटेरियल करेगा, यानी कि ये कोर आपकी जो है ये आपका यही काम करने वाली है। तो ये कोर आपका क्या करेगी, भाई मेरे अंदर से फ्लक्स को हटाओ। तो हटेगी कैसे अब ये फ्लक्स, क्योंकि ये तो कंटिन्यूअस सप्लाई दे रहा है, तो ये अपने अक्रॉस एक वोल्टेज बना लेगी। अपने अक्रॉस क्या बनाएगी, एक वोल्टेज बनाएगी। और कैसे बनाएगी वोल्टेज, इस तरीके से वोल्टेज बनाएगी कि ये करंट का क्या करे, जो यहाँ पे आपका फ्लक्स को बढ़ावा दे रहा है, करंट की वजह से फ्लक्स बनी है, तो इस करंट को अपोज कर सके। तो अपोज कैसे करेगा, जैसे इस केस में किया, यानी कि जब यहाँ पे प्लस और माइनस है तो यहाँ पे भी आपका क्या होगा, प्लस और माइनस आएगा। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, प्लस और माइनस का आपका साइन लिख देंगे, ठीक है। और जब आपने यहाँ पे, तो यहाँ पे वी है और यहाँ पे हम इंड्यूस्ड ईएमएफ बोल सकते हैं ई, ठीक है। तो इस तरीके से आपका क्या हो गया, वोल्टेज आ गया। और जब आपने यहाँ पे पोलैरिटी को इंडिकेट कर दिया तो हम लोग क्या करते हैं, V it is equal to, हम लिखते हैं भाई जनरली आपका, sorry E it is equal to, V नहीं E, तो E it is equal to, E it is equal to minus का N D phi by D T, ठीक है। एन आपके क्या होते हैं, नंबर ऑफ टर्न्स, और ये फाई आपका क्या है, फ्लक्स। नंबर ऑफ टर्न्स का मतलब ये जो आपने क्या किया हुआ है, इसके चारों तरफ वाउंड किया हुआ है, ठीक है। तो यहां से E it is equal to minus का साइन जो हम लेते हैं, माइनस को हम बताते हैं भाई नेगेटिव साइन, नेगेटिव साइन क्या रिप्रेजेंट करता है, negative sign represents, represents E oppose, E oppose, ठीक है, ई जो अपोज कर रही है उसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। <clears throat> अब यहां पे जब आपने इसकी पोलैरिटी इंडिकेट करके बता दी तो हम यहां पे इस ई को क्या बताएंगे, अब इस ई को हम बताएंगे E it is equal to N D phi by D T, N D phi by D T. क्यों? क्योंकि आपने पोलैरिटी बता दी है इसमें, यहां पे आपने पोलैरिटी को इंडिकेट कर दिया। अगर आप पोलैरिटी को इंडिकेट नहीं करते तब आप लिखते यहां पे E it is equal to minus का N D phi by D T. और जब आपने पोलैरिटी को यहां पे फिक्स कर दिया है, भाई यहां पे प्लस है और यहां पे माइनस है, तो यहां पे आपका आ जाएगा N D phi by D T. ये आपको समझ में आया होगा कि Lenz's law के अंदर कैसे आपका डिफरेंट होता है। जब आप पोलैरिटी मतलब <clears throat> अगर आप डायरेक्ट बताना चाहो भाई Lenz's law और फैराडेज लॉ के साथ में क्या है, तो यहां से आपका रिलेशन है, और N D phi by D T, ठीक है, E it is equal to N D phi by D T, ठीक है। और अगर आपने पोलैरिटी को फिक्स कर दिया है तो इसका मतलब इसके अंदर आपने Lenz's law को इंक्लूड कर लिया है, फैराडेज लॉ के अंदर आपने क्या कर लिया है, Lenz's law को इंक्लूड कर लिया है। और ये जो आपका फ्लोज है, यानी कि E it is equal to N D phi by D T, कौन बताता है आपका, ये बताता है आपका फैराडेज लॉ, ठीक है। <coughs> तो जब आपने पोलैरिटी को इंडिकेट कर दिया तो इसका मतलब इसके अंदर Lenz's law और आपके फैराडेज लॉ दोनों इंक्लूड है, ठीक है, दोनों आपके क्या है, इंक्लूडेड है, ठीक है। सिमिलरली यहां पे आपके क्या है, इसके तो आपका फैराडेज लॉ है, E it is equal to N D phi by D T, this is Faraday's law. और ये जो माइनस का साइन आपका इंडिकेट कर रहा है, ये आपका किसको इंडिकेट कर रहा है, this represents Lenz's law, ठीक है। तो ये आपको क्लियर हुआ होगा कि अगर आपने पोलैरिटी को मेंशन कर दिया इंड्यूस्ड ईएमएफ की, तब आपको माइनस का सिंबल देने की जरूरत नहीं है। और अगर आपने यहां पे पोलैरिटी को इंडिकेट नहीं किया, सिंपल आपने किया इसको इस तरीके से, देखो अगर आपने सिर्फ इसको ऐसे छोड़ दिया बिना पोलैरिटी के, तब आपको इंडिकेट करने की जरूरत है माइनस का साइन, ठीक है, कि ये जो आपकी इंड्यूस्ड ईएमएफ है वही ये आपका क्या कर रही है, इसका अपोज करेगी माइनस का मतलब। तो ये था आपका Lenz's law और फैराडेज लॉ के बारे में। अब हम यहां से आपका डिस्कस करेंगे किसका, सबसे पहले सेल्फ इंडक्टेंस, जो L1 की वैल्यू लिखी है, L आपका जो है उसको हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आपका लेते हैं इसमें सेल्फ, सेल्फ इंडक्टेंस, तो देखो सेल्फ इंडक्टेंस का मतलब आपका क्या होता है, <coughs> यहां से अगर हम इसको लिखें, आपने क्या लिखा, आपने पोलैरिटी मान लीजिए इंडिकेट कर दी, यहाँ पे प्लस आपका दे दिया, यहाँ पे माइनस दे दिया है। तो E it is equal to, E का मतलब आपका क्या हो गया, N D phi by D T. ये तो आपने बताया भाई किससे आ गया आपका, this is according to Faraday's law, क्योंकि फैराडेज लॉ आपका क्या कहता है, <clears throat> जब भी, जब भी आपके फ्लक्स के अंदर कोई भी चेंज आएगा विद रिस्पेक्ट टू टाइम, यानी कि फ्लक्स अगर आपका वेरी करेगा, ठीक है, with respect to time, vary करने का मतलब आपका क्या हुआ, चाहे आपकी फ्लक्स इस टाइप से हो, ये तो आपकी होगी साइनोसॉइडल, चाहे आपकी फ्लक्स इस टाइप से हो, चाहे आपकी फ्लक्स हो इस टाइप से, ठीक है, ये सारी की सारी आपकी क्या है, अल्टरनेटिंग फ्लक्स है। तो जब भी आपके फ्लक्स के अंदर कोई भी चेंज आएगा तब तक वहां पे आपकी क्या रहेगी, इंड्यूस्ड ईएमएफ बनी रहेगी, ठीक है। तो ये तो आपका बताता है कौन, फैराडेज लॉ। <coughs> अब आगे, आगे आपका क्या होता है, फ्लक्स आपका कौन क्रिएट करता है, फ्लक्स को क्रिएट करता है आपका, आ, करंट, ठीक है। तो नेक्स्ट आपकी जो है voltage V it is directly proportional to D I by D T, हम लिख सकते हैं। जब भी करंट के अंदर आपका चेंज होगा विद रिस्पेक्ट टू टाइम, या करंट आपका वेरिएबल होगा विद रिस्पेक्ट टू टाइम, तब आपका क्या होगा, वहां पे वोल्टेज आएगी वी, ठीक है, या फिर हम इसको भी ई लिख सकते हैं, इसमें कोई डिफरेंस नहीं है। तो यहां से जब हम इसको हटाएंगे, इस प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट को जब आपका हटाएंगे, तो यहां से आपका क्या आएगा, V it is equal to L D I by D T, ठीक है, क्या आएगा आपका L D I by D T. तो ये आपकी इक्वेशन हो गई पहली और ये आपकी इक्वेशन हो गई दूसरी। तो from first and second equation, यहां से पहली और दूसरी इक्वेशन के अकॉर्डिंग आपका क्या आएगा, देखो दोनों को कंपेयर कर दीजिए, दोनों में आपका वी है, इसको भी हम वी से ही रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो यहां से वी, यहां पे भी वी है आपका, ठीक है, ये वी नहीं है, ये तो मैंने आपको फैराडेज लॉ के और Lenz's law के बारे में बताया। यहाँ पे, अ, डिफरेंट कंसेप्ट है, E V it is equal to N D phi by D T और V is directly proportional to D I by D T. तो यहां से जब हम इसको कंपेयर करेंगे तो आपका क्या आएगा, देखो N D phi it is equal to L into D I, ठीक है, एल इंटू डी आई। <coughs> तो यहां से आपका देखो जब हम इसको इंटीग्रेट करेंगे तो यहां से आपका आएगा N phi it is equal to L I और L it is equal to यहां से मिलेगा N phi divided by I, ठीक है। तो ये आपका आ जाएगा लास्ट में। तो इसको बोलते हैं आपका क्या, सेल्फ इंडक्टेंस, ठीक है, क्या बोलते हैं आपका, सेल्फ इंडक्टेंस। सेल्फ इंडक्टेंस आपका इतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना Mutual Inductance है, इसको भी डिस्कस करते हैं अभी, पहले इसी को हम थोड़ा सा और जान लेते हैं। तो देखो <clears throat> self inductance का मतलब क्या होता है, सेल्फ इंडक्टेंस का मतलब होता है कि जिस कॉइल के अंदर करंट फ्लो कर रहा है, देखो आई जो फ्लो कर रहा है, आई आपका इसी कॉइल के अंदर फ्लो कर रहा है, से this current is I. अभी के लिए आपका इस करंट को आई मान लीजिए, ठीक है, इसी के अंदर आपके नंबर ऑफ टर्न्स है, मान लीजिए एन, ये आपके नंबर ऑफ टर्न्स है, और इसी कॉइल का क्या है, फ्लक्स, और सिर्फ इसी कॉइल के साथ में लिंक भी कर रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब जब किसी कॉइल के अंदर करंट फ्लो करेगा और वो आपका फ्लक्स प्रोड्यूस करेगा जो कि उसके नंबर ऑफ टर्न्स के साथ में लिंक करेगा, उसी कोयल के बारे में बात हो रही है, सेम कोयल के बारे में, तो उसको बोलते हैं आपका सेल्फ इंडक्टेंस, यानी कि खुद का इंडक्टेंस, ठीक है। <clears throat> क्या बोलते हैं आपका? खुद का इंडक्टेंस। तो इसकी डेफिनेशन आपकी लिख लेते हैं। तो एल को हम लिखेंगे यहाँ पे, एल, एल यानी कि सेल्फ इंडक्टेंस, ठीक है। सेल्फ इंडक्टेंस को क्या लिखेंगे हम यहाँ पे? सेल्फ इंडक्टेंस, ठीक है। इसको हम लिखेंगे the current, the current flowing, current flow कर रहा है आपका, current flowing in the coil, in the coil having n number of turns, n number of turns, ठीक है, and produced a flux, and produced a flux, और क्या प्रोड्यूस कर रहा है आपका? एक फ्लक्स प्रोड्यूस कर रहा है, which links with, which links with, with the coil itself, जो किससे आपका लिंक कर रही है? कोयल के साथ में ही आपका लिंक कर रही है, खुद से ही आपका लिंक कर रही है, ठीक है। तो उसको आपका बोलेंगे सेल्फ इंडक्टेंस, ठीक है। तो अब यहां से L it is equal to आपने क्या लिखा, L it is equal to N phi divided by I, ठीक है। तो यहां से फ्लक्स आपका क्या है, फ्लक्स यानी कि this is the flux produced, ये आपकी क्या है भाई, flux produced by current flowing in the coil, by current I flowing in the coil, in the coil, किसके अंदर फ्लो कर रहा है आपका, कोयल के अंदर फ्लो कर रहा है। और करंट I आपका क्या है, I it is the current flowing in coil, ये करंट फ्लो कर रहा है इन कोयल में, और ये क्या प्रोड्यूस कर रहा है, and produced a flux phi, produced a flux phi, ठीक है। ये आपका प्रोड्यूस कर रहा है एक फ्लक्स फाई को। और एन आपका यहाँ पे क्या है, N is the number of, number of turns, ठीक है। अब ये आपका हो गया इसके बारे में। अब देखो यहाँ पे कई बार आपका एल का आपका फॉर्मूला भी डायरेक्ट पूछ लिया जाता है, भाई एल बताइए क्या होगा, तो मैं आपको आ, वैसे बता देता हूं, अदरवाइज हम इसको मशीन के अंदर पूरा अच्छे से डिटेल में डिस्कस करेंगे कि कैसे होता है आपका। और जब आपका मैग्नेटिक सर्किट को इलेक्ट्रिक सर्किट के अंदर आपका आ, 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 इनका इक्विवेलेंट बनाएंगे तब भी आपका ये मैं आपको बताऊंगा जब आपका मशीन पढ़ेंगे। तो यहाँ से फ्लक्स के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। फ्लक्स आप पे क्या होती है, this is equal to M M F divided by reluctance, M M F divided by reluctance. So this is equal to, ये आपका होता है N I divided by reluctance. और यहां से जब हम इसके अंदर आपका पुट करते हैं तो एल का जो फॉर्मूला आपका नया बन के आता है, देखो यहां से और यहां से, तो यहां से आपका क्या बन के आएगा, L it is equal to N square into I divided by I into reluctance, और यहां से आपका आ जाएगा L it is equal to N square divided by reluctance, ठीक है। और इसकी जो यूनिट आपकी होती है it is Henry, इसकी यूनिट क्या होती है भाई, हेनरी इसकी यूनिट होती है, ठीक है। तो ये आपका हुआ इसके बारे में। अब कई बार आपसे ये भी पूछ लिया जाता है शॉर्ट फॉर्म में, मतलब डायरेक्ट आपसे पूछ, पूछ ले वो आपसे कि भाई आप बताइए <clears throat> यहां से रिलक्टेंस की यूनिट क्या होगी। अगर इसी फॉर्मूले से आपका आता है तो यहाँ से रिलक्टेंस की यूनिट क्या होगी, this is equal to N square divided by L. N square क्या आपकी क्या है, ये तो नंबर ऑफ टर्न्स है, नंबर ऑफ टर्न्स आपके कांस्टेंट होते हैं, तो यहाँ से आपका क्या आ जाएगा, this is equal to Henry inverse, ठीक है, हेनरी इनवर्स इसकी यूनिट हो जाएगी, this is the unit of reluctance. तो ये तो था आपका इसके रिलेटेड जो आपके कुछ क्वेश्चंस पूछ सकता है वो मैंने आपको बताए, ठीक है। अब हम इसके अंदर आपका देखते हैं कौन सा Mutual Inductance, कि Mutual Inductance क्या होता है, यहीं से आपका टॉपिक स्टार्ट होता है Mutual Inductance का, और ये आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ से कई बार आपका क्वेश्चन पूछा जाता है, हो सकता है कई बार दो दो तीन तीन भी आ जाए, या हो सकता है कई बार एक भी ना आए, तो लेकिन इंपॉर्टेंट है आपका ये, ठीक है। तो अगला हम डिस्कस करेंगे इसके अंदर Mutual Inductance. Next हम इसमें देखेंगे आपका कौन सा Mutual Inductance. So mutual inductance, Mutual Inductance आपका क्या होता है, ठीक है। तो यहाँ से आपका Mutual Inductance, तो देखो अभी तक आपने लास्ट उसमें एक ही कोर आपका देखी थी, ठीक है, और उसी का फ्लक्स आपका देखा था। इस बार अगर हम ऐसा करें कि आपकी दो कोर लें, ठीक है, मतलब ये हुआ कि एक कोर दूसरी कोर के पास में ले जाए, तब आपका क्या इफेक्ट होगा, क्या रिएक्शन वो देगी, ये जानना हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो देखो यहां से आपका क्या हुआ, से this is first core, ये आपकी पहली कोर है यहाँ पे, ठीक है, और ये आपकी हो गई कोई दूसरी कोर, इसको मान लेते हैं दूसरी कोर होगी आपकी। दो कोर आपने ले ली है और दोनों कोर के अंदर आपने क्या किया है, कोयल को वाउंड करवाया हुआ है। एक के अंदर मान लीजिए number of turns N one है और दूसरे के अंदर आपके नंबर ऑफ टर्न्स क्या है, एन टू है, ठीक है, दूसरे के अंदर आपके नंबर ऑफ टर्न्स क्या है भाई, एन टू। तो ये आपकी एक कोर हुई और ये आपकी दूसरी कोर हो गई, और यहाँ पे आपने इन दोनों को क्या किया हुआ है, वाउंड किया हुआ है। यहाँ से आपने इन दोनों को क्या कर दिया भाई, वाउंड कर दिया है। ये आपके नंबर ऑफ टर्न्स पहली वाली में, so these are number of turns, ये आपके नंबर ऑफ टर्न्स है पहले वाली में, ठीक है, और यहाँ पे आपके नंबर ऑफ टर्न्स है सेकंड वाली के अंदर, ठीक है, यहाँ पे आपके नंबर ऑफ टर्न्स है एन वन और इसके अंदर आपके नंबर ऑफ टर्न्स क्या है, एन टू है, ठीक है। दोनों के अंदर आपके डिफरेंट नंबर ऑफ टर्न्स हैं, दोनों अलग-अलग कोर हैं। तो क्या होगा, पहले वाली जो कोयल है इसके अंदर जब आपका करंट फ्लो करेगा, से this is voltage with respect to time, मतलब वोल्टेज आपने वेरी किया है विद रिस्पेक्ट टू टाइम, तो यहाँ से मान लीजिए करंट भी आपका क्या कर रहा है, वेरी कर रहा है। यहाँ से आपका क्या वेरी कर रहा है भाई, करंट भी आपका वेरी कर रहा है। So this current is I one T, ठीक है। और यहाँ से आपने मान लीजिए ये वी वन टी है और यहाँ से आपने अप्लाई किया V two T with respect to time, और यहाँ से आपका करंट फ्लो कर रहा है आई टू टी, ठीक है। अब क्या होगा यहाँ पे, फिर से वही होगा जैसे आपका पहले हुआ था, फ्लक्स आपका बनाएगा। तो देखो यहाँ से आपकी जो फ्लक्स बनेगी, यहाँ से आपकी क्या बनेगी, फ्लक्स, ये आपकी फ्लक्स हो गई वही पहले वाली से जो आपकी प्रोड्यूस की है, ठीक है। ये आपने फ्लक्स प्रोड्यूस करवाई, कैसे करवाई, according to, according to This is right hand thumb rule, ये राइट हैंड है, राइट हैंड थंब रूल, ठीक है। तो यहाँ से देखिए आपको लेफ्ट में नजर आ रहा होगा, बट ये लेफ्ट नहीं है, राइट है मेरा, ठीक है, क्योंकि ये आपका थोड़ा सा इसमें थोड़ा चेंज करके हम बताते हैं। तो ये according to right hand thumb rule आप अपना राइट हैंड करके देखिएगा। तो यहाँ से आपका फ्लक्स आपका कैसे आएगा भाई, इस डायरेक्शन में आपकी फ्लक्स आ जाएगी, यहाँ से आपका नीचे की तरफ, ठीक है, ये आपका नीचे की तरफ। तो इस तरीके से आपका क्या फ्लो कर रहा है, फ्लक्स की लाइंस आपकी सेटअप हो गई है, ठीक है, यहाँ से आपका इस तरीके से। तो कुछ फ्लक्स आपकी क्या होगी, कुछ फ्लक्स आपकी यहाँ पे भी लिंक करेगी, ठीक है, कुछ फ्लक्स आपकी क्या होगी, दूर तक आपका इफेक्ट जाएगा तो आगे तक आपकी लिंक करेगी, कुछ फ्लक्स आपकी और भी आगे जाएंगी। तो इस तरीके से आपका फ्लक्स लाइंस अपना पाथ आपका पूरा करेंगे। तो यहां से जो आपकी फ्लक्स इसके साथ में लिंक कर रही है, इसको बोलेंगे आपका क्या, फाई वन। और इसकी वजह से, पहले की वजह से जो दूसरे के साथ में लिंक कर रही है, इस फ्लक्स को हम बोलेंगे फाई वन टू, जो आपका रिटर्न पाथ कर रही है phi one two. Phi one two का मतलब, फाई वन टू का मतलब आपका हो गया flux produced by first, flux produced by first coil, first coil linking with second. ये किसके साथ में लिंक कर रही है, लिंकिंग विद सेकंड कोयल, दूसरी कोयल के साथ में आपकी लिंक हो रही है ये, ठीक है। तो ये आपकी है फाई वन टू। अब ये इफेक्ट आपने देखा किसके रिगार्डिंग, आपका पहले वाले के रिगार्डिंग। और फाई वन आपका क्या है, फाई वन आपका है flux linking with, flux linking with with coil one itself, coil one itself, खुद के साथ में आपकी जो फ्लक्स लिंक कर रही है उसको हम बोल रहे हैं कौन सा फ्लक्स है आपका, फाई वन है। अब आते हैं आपका दूसरे वाले फ्लक्स के ऊपर, ठीक है, ये तो आपकी हो गई इस पे। अब आते हैं यहां पे इसके साथ में, ठीक है। तो यहां पे जब आपका आएगा तो इसके केस में आपका क्या होगा, जब करंट फ्लो करेगा तो ये भी अपनी फ्लक्स बनाएगा, और सेम आपका जैसे यहां से इसकी फ्लक्स इसके साथ में लिंक कर रही है, इसी तरीके से आपकी इसकी भी फ्लक्स इसके साथ में भी लिंक करेगी, ठीक है। तो इसी को हम बोलते हैं आपका कौन सा फ्लक्स है ये, ये जो फाइव वन टू आपको नजर आ रहा है इसको बोलते हैं आपकी कौन सी फ्लक्स होगी, ये म्यूचुअल फ्लक्स, ठीक है। ये आपकी कौन सी फ्लक्स है भाई, म्यूचुअल फ्लक्स है आपकी, ठीक है, म्यूचुअल फ्लक्स। और ये जो फाइव वन है इसको बोलते हैं आपका सेल्फ, ये आपकी कौन सी फ्लक्स है भाई, this is self flux, खुद के साथ में जो लिंक कर रही है। तो इसी से आपका यहां से आपका निकला है, इसको हम बोलते हैं सेम आपका सेल्फ इंडक्टेंस। और ये जो आपकी है म्यूचुअल फ्लक्स, इसकी वजह से जो आपका इंडक्टेंस बनेगा इसी को हम बोलते हैं आपका कौन सा इंडक्टेंस, Mutual Inductance. कौन सा इंडक्टेंस बोलेंगे आपका, Mutual Inductance. तो देखो अब इसमें क्या होगा आपका, पहले हम सिर्फ इसी को कंसीडर करते हैं, उसको, उसकी फ्लक्स को हम बाद में लेंगे। तो यहां से आपका क्या किया आपने, किया कि भाई जब इसके अंदर आपका करंट फ्लो किया, जब इस कोर के अंदर आपका करंट फ्लो किया तो यहां से आपकी कुछ फ्लक्स लाइंस आई और ये फ्लक्स लाइंस आपकी इसके साथ में सेटअप हो गई दूसरी वाले के साथ में। तो क्या हुआ आपका, यहां पे जब आपकी इसकी फ्लक्स इसके साथ में सेटअप होगी तो अकॉर्डिंग टू फैराडेज लॉ, फैराडेज लॉ अब आपका क्या बताता है कि जब भी आपकी flux linking with some coil changes, जब भी फ्लक्स जो लिंक होगी कोयल के साथ में वो चेंज करेगी। चेंज कैसे करेगी भाई? आपका, आपने बताया कि आपने लगाया यहाँ पे कोई अल्टरनेटिंग सोर्स लगा दिया यहाँ पे, उसकी वजह से आपका अल्टरनेटिंग करंट आया और उसने क्या प्रोड्यूस किया, अल्टरनेटिंग फ्लक्स को प्रोड्यूस किया जो दूसरी के साथ में आपका लिंक कर रही है। तो क्या होगा आपका, यहाँ से जब आपकी इसके साथ में लिंक करेगी तो यहाँ पे आपका कुछ वोल्टेज आएगा। क्या आएगा आपका, कुछ वोल्टेज आएगा। सो this volt, ये तो वोल्टेज आपकी V2, इसकी वजह से आपका क्या वोल्टेज आएगा, तो यहाँ से हम लिखेंगे इसको V12, ठीक है। <clears throat> यहाँ से V12, oh, sorry, this is, uh, V12 नहीं, this is V21, V21, ठीक है। वो, uh, induced voltage in coil second due to first, first की वजह से क्या इफेक्ट नजर आया सेकंड वाले पे, तो ये आपका फर्स्ट है मान लीजिए और ये आपका कौन सा है भाई, सेकंड है आपका। तो voltage induced in second due to first, so this is directly proportional to d phi, किसकी वजह से आया आपका, फाई वन टू की वजह से, flux produced by one and linking with second. तो यहाँ से आपका आ जाएगा ऐसे। अब देखो किसके नंबर ऑफ टर्न्स के साथ में लिंक कर रहा है, यहाँ पे इसके नंबर ऑफ टर्न्स के साथ में लिंक कर रहा है, यानी कि N2 number of turns के साथ में लिंक कर रहा है। तो यहाँ से हम इसको खोल के लिखेंगे V21 it is equal to N two D phi one two divided by आपका क्या हो गया यहाँ से डी टी, ठीक है। तो ये आपकी होगी क्या, दिस इज योर <coughs> वोल्टेज, ठीक है, वोल्टेज इंड्यूस्ड इन दिस। अब इसके बाद में सेकंड आपका क्या आता है, ये तो आपने एक आपका देखा था जैसे आपने इससे पहले फ्लक्स वाला किया। अब दूसरा आपका क्या होता है, दूसरे के अकॉर्डिंग आपका क्या होता है, V21 is also directly proportional to, भाई ये फ्लक्स आपके किसने प्रोड्यूस की है, ये इस करंट ने प्रोड्यूस की है। तो यहाँ से voltage induced in second due to first, it is directly proportional to current flowing in first coil, current flowing in first coil. तो यहाँ से आपका आ जाएगा D I one T divided by आपका क्या, डी टी, ठीक है। अब इस प्रोपोर्शनलिटी के साइन को जब हम हटाएँगे तो क्योंकि ये म्यूचुअल की वजह से है तो इस वजह से यहाँ पे हम लिखेंगे V21 it is equal to M, ठीक है, एम कौन सा, म्यूचुअल, और म्यूचुअल आपका क्या है, D I one T divided by D T, ठीक है। तो यहाँ से आपका हो गया कौन सा, Mutual Inductance. इस एम को बोलते हैं आपका Mutual Inductance. तो अब देखो इस इक्वेशन से और इस इक्वेशन से दोनों आपकी क्योंकि सेम है तो हम क्या करेंगे, इन दोनों को इक्वेट करेंगे। इक्वेट करने के बाद में आपका क्या आएगा, एम डी आई वन, ठीक है, it is equal to N two D phi two, ठीक है, सॉरी फाइव वन टू, ये आपका आ जाएगा। अब <clears throat> इसको जब हम करेंगे, जब हम इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो ये आपका, आ, I one आपका आ जाएगा, यहाँ से फाइव वन टू आ जाएगा। तो एम की जो वैल्यू निकल कर आएगी वो आपका क्या आएगा, N two और यहाँ से phi one two divided by current I one, ये आपका क्या हो जाएगा भाई, this is the mutual inductance, mutual inductance between coil first and second, ठीक है। तो Mutual Inductance ये आपका आ जाएगा in coil second due to first, M two one इसको लिखेंगे। तो देखो एम भी लिख सकते हो आप इसको अगर आपकी वैल्यू बराबर है। तो यहाँ से आपका देखो एम टू वन, इसका मतलब आपका क्या हुआ, <clears throat> Mutual Inductance को हम कैसे बताएँगे कि भाई करंट आपका एक कोयल के अंदर फ्लो किया, करंट इस कोयल के अंदर फ्लो किया, इसने फ्लक्स प्रोड्यूस की और वो आपके number of turns N two यानी कि सेकंड के साथ में लिंक की, उस वजह से आपका क्या आया, Mutual Inductance आपका बन गया, ठीक है। तो ये तो था आपका Mutual Inductance फर्स्ट की वजह से। अब हम देखते हैं आपका सेकंड कोयल की वजह से आपका क्या इफेक्ट आता है। तो देखो जब इसके अंदर आपका करंट फ्लो करेगा, करंट की डायरेक्शन आप, आपने बताई ये वाली है, तो करंट जब आपका इस डायरेक्शन में फ्लो करेगा तो यहाँ से आपका क्या हो जाएगा भाई, इस बार जो आपका करंट आ रहा है वो इस तरीके से आ रहा है, तो राइट हैंड थंब रूल के अकॉर्डिंग आपकी फ्लक्स की डायरेक्शन डाउनवर्ड हो जाएगी। तो यहाँ से आपकी फ्लक्स क्या हो जाएगी भाई, डाउनवर्ड आपकी बनेगी, यानी कि इस डायरेक्शन में, ठीक है। कुछ फ्लक्स तो आपकी इसी के साथ में लिंक करेगी और कुछ फ्लक्स जो आपकी आएगी वो आपकी किसके साथ में लिंक करेगी, ये आपकी डाउनवर्ड डायरेक्शन में, यहाँ से डाउनवर्ड डायरेक्शन में और यहाँ से आपका कौन सी डायरेक्शन में है, अपवर्ड डायरेक्शन में है, ठीक है। सेम आपकी यहाँ से आपकी ऐसे एक और फ्लक्स की लाइंस, तो यहाँ से आपकी कुछ फ्लक्स, कुछ फ्लक्स आपकी क्या करेगी भाई, इसके साथ में भी लिंक करेगी, ठीक है, इस कॉइल के साथ में भी लिंक करेगी। तो ये जो फ्लक्स आपकी नीचे से लिंक कर रही है, ये जो फ्लक्स आपको नजर आ रही है, इस फ्लक्स को आपका बोलेंगे flux produced by second and linking with first. जैसे आपने पहले वाले को बताया फाइव वन टू, तो इसको आपका बोलेंगे फाइव टू वन, और ये ऊपर से आपका इस तरीके से आपका वापस आपका यहाँ पे आ जाएगी, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा कौन सा, फाइव टू वन, ठीक है। तो अब फाइव टू वन आपकी कौन सी फ्लक्स है, flux produced by second and linking with first. तो five two one it is, it is flux produced by second, flux produced by, by coil second and linking with first, और किसके साथ में लिंक कर रही है, लिंकिंग विद फर्स्ट कॉइल। तो यहाँ से अगर मैं इसको देखूँ तो सेम आपका इसी तरीके से आपका ड्राइव कर सकते हैं भाई, इसकी वजह से, इस फ्लक्स की वजह से आपकी क्या होगा, आपका इसके अंदर जो यहाँ पे लिंक करेगी फाइव टू वन, इस फ्लक्स की वजह से आपका यहाँ पे कुछ वोल्टेज इंड्यूस्ड होगा, उसको हम बताएँगे आपका किससे, यहाँ से आपका इस वोल्टेज को हम बताएँगे भाई किससे, वी वन टू, यानी कि induced voltage in coil first due to second, ये सेकंड की वजह से है। तो यहाँ से आपका आ जाएगा this is equal to number of turns किसके, एन वन के, और फ्लक्स किसकी है भाई आपकी, कॉइल सेकंड की है, लिंकिंग विद फर्स्ट है आपका। तो यहाँ से आपका आ जाएगा वी वन टू, और दूसरा जब इसके प्रोपोर्शनलिटी के साइन को हटाएँगे तो V one two it is equal to आपका क्या आ जाएगा M one two, mutual inductance of coil first due to second. First के अंदर आपका क्या हुआ, सेकंड की वजह से, तो यहाँ से इसको हम लिखेंगे डी, करंट आपका किसका है, सेकंड का है, डिवाइडेड बाई डी टी। ये सेम है, मैंने आपका वैसे ही बता दिया जैसे मैंने आपको यहाँ पे बताया था। दोनों को इक्वेट करेंगे तो M one two this is equal to आपका कितना आ जाएगा, सेम आपका ऐसे ही N one, number of turns इसके हैं, इंटू फाइव टू वन है, डिवाइडेड बाई आपका क्या है यहाँ पे करंट आपका आई टू है, तो ये आपका आ जाएगा Mutual Inductance, ठीक है। और इसकी यूनिट आपकी क्या होती है, इसकी भी यूनिट आपकी हेनरी रहेगी, इसकी यूनिट आपकी क्या होगी, हेनरी, ठीक है। तो इसकी डेफिनेशन हम कैसे देंगे भाई, क्या होता है आपका Mutual Inductance, तो इसकी डेफिनेशन जो हम देंगे यहां से हम कह सकते हैं the current flowing in the current flowing in a coil flowing, जो करंट आपका फ्लो कर रहा है एक कोयल के अंदर, in a coil, in a coil produced, ये प्रोड्यूस करेगा, produced a flux, produced a flux, ठीक है, which link with, which is linking with, which is linking with other coil, <coughs> another coil, ठीक है, जो अदर कोयल या अनदर कोयल, अनदर कोयल, ठीक है, which is linking with another coil <coughs> and, uh, uh, with another coil having, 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 uh, number of, having some number of turns, जिसके अंदर कुछ number of turns है, having some number of turns, then the inductance is called mutual inductance। तब उस inductance को क्या बोलेंगे आपका, Mutual Inductance आपका बोलेंगे, ठीक है। तो ये था आपका किसके रिगार्डिंग, Mutual Inductance की आपकी इंट्रोडक्शन।